नमस्कार दोस्तों, तो जियो की तरफ से फाइनली कब 5G इंडिया पे आने वाला है उसका डेट अनाउंस हो चुका है। आज था मोबाइल वर्ल्ड कांग्रेस का पहला दिन और इस इवेंट में मुकेश अंबानी ने जियो का 5G लाने वाला है, इसका स्पीड क्या होगा, इसका टेक्नोलॉजी क्या होगा, 5G phone जियो की तरफ से कब आएगा, इसका सारा इंफॉर्मेशन दे दिया है और मैं इस वीडियो में आपको यही सारी चीज़ों के बारे में बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो बिना कोई वक्त के बाद। आज का वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप GADGET WORLD channel पर नए हैं और ऐसे वीडियो आगे भी देखना चाहते हैं तो GADGET WORLD channel को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही मत भूलिएगा। वैसे जियो कब अपना 5G technology launch करने वाला है ये आप मेरे बजाय अगर मुकेश अंबानी के मुंह से सुनेंगे तो ही बेटर होगा।
I assure you that Jio will pioneer the 5G revolution in India in the second half of 2021. It will be powered by indigenous developed network, hardware and technology components.
जैसे कि आप देख सकते हैं मुकेश अंबानी ने साफ-साफ कह दिया है 2021 के सेकेंड हाफ से जियो इंडिया में अपना 5G कॉमर्शियली लॉन्च करेगा। अब देखिए ये जो सेकेंड हाफ मतलब 2021 के जून महीने के बाद और ये दरअसल ये 2020 के दिसंबर मतलब अगले 7 महीने के अंदर इंडिया में ऑफिशियली जियो की तरफ से 5G आने वाला है। अब आप मुझसे कहेंगे कि जियो डायरेक्ट लॉन्च कर देगा, उससे पहले कोई ट्रायल वाला पैक नहीं देगा, तो इसलिए मुझे लग रहा है कि इस बार जब जून महीने के बाद जियो ऑफिशियली अपना 5G लॉन्च करेगा उससे पहले जियो एटलीस्ट 3 महीने तक 5G फ्री में देगा। क्योंकि अगर आप मेरे वीडियो डेली देखते हो तो मैंने आपको कहा था कि जियो ने एक वक्त था ऐसा अनाउंस किया था कि 2021 के जनवरी या फिर फरवरी महीने के आसपास जियो अपना 5000 रुपए के नीचे 5G smartphone लॉन्च करने वाला है। अब देखिए इंडिया में जियो का 5G कनेक्टिविटी नहीं है लेकिन 5G स्मार्टफोन लॉन्च कर देगा, इसका कोई लॉजिक नहीं बनता। तो इसलिए मेरे ख्याल से जियो ट्रायल ऑफर के लिए फरवरी या फिर मार्च महीने के आसपास अपना 5G कनेक्टिविटी लॉन्च करेगा और सभी लोगों के लिए कॉमर्शियली अवेलेबल करेगा जून महीने के बाद। और जैसे कि इस पिक्चर में भी देख सकते हैं, पिछले बहुत महीने से जियो क्वालकॉम, सैमसंग और गूगल ये तीनों कंपनी के साथ काम कर रहे हैं जिसे कि जल्द से जल्द इंडिया में अपना 5G कनेक्टिविटी लॉन्च कर दे। देखिए बाहर के देश में मतलब अगर हम अमेरिका, यूरोप ऐसे देश की बात करें उसमें जो 5G कनेक्टिविटी या फिर जो 5G टावर मतलब 5G के लिए जो भी इक्विपमेंट इस्तेमाल होता है वो जनरली चाइनीज इक्विपमेंट इस्तेमाल होता है। आपको तो पता ही होगा कि हुआवे के साथ यूएसए का यही रीजन की वजह से बहुत बड़ा प्रॉब्लम हुआ है कि हुआवे का इक्विपमेंट था तो उसमें हुआवे कुछ हैकिंग वगैरह करता था, तो इसीलिए जियो अपने 5G कनेक्शन के लिए जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर मतलब जो भी टावर या फिर बाकी के इक्विपमेंट इस्तेमाल करेगा वो टोटली होगा मेड इन इंडिया प्रोडक्ट। उसका जो सॉफ्टवेयर उसका मेंटेनेंस करने के लिए जो भी मशीन लगेगा वो भी टोटली होगा मेड इन इंडिया। मतलब मुकेश अंबानी का यही कहना है कि ये जो JIO 5G टेक्नोलॉजी होने वाला है ये टोटली इंडिया का खुद का डेवलप किया हुआ टेक्नोलॉजी होगा, इसके साथ बाहर के दुनिया का कोई भी रिलेशन नहीं है। अब इस जगह पे सबसे मेन चीज, मुझे पता है कि आप में से बहुत लोग मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में यही सवाल पूछेंगे अगर अगले सात महीने के अंदर इंडिया में जियो अपना 5G launch करने वाला है, मतलब उससे दो तीन महीने बाद एयरटेल, वोडाफोन, आइडिया सभी कंपनी लॉन्च कर देगा, तो क्या आज के दिन में हमें क्या फ़ोन लेना चाहिए? 5G phone लेना चाहिए या फिर 4G phone लेना चाहिए? अब देखिए, ये तो एकदम सिंपल लॉजिक है। अगर आप अभी 4G phone लेते हो तो 5G connectivity इस्तेमाल नहीं कर पाओगे, लेकिन सिम कार्ड इस्तेमाल कर पाओगे। तो मेरे ख्याल से अगर आप 5G के स्पीड इस्तेमाल करना चाहते हो तो ऑब्वियसली आपको 5G smartphone लेना होगा। और यही रीजन है मैं आपसे कुछ और चीज़ डिस्कस करना चाहूंगा। अगले दो तीन दिन के अंदर मीडियाटेक अपने डायमेंसिटी सीरीज के प्रोसेसर इंडिया में ऑफिशियली लॉन्च करने वाला है। अब देखिए, बीस हजार के नीचे क्वालकॉम की तरफ से ऐसा कोई भी प्रोसेसर मार्केट में अवेलेबल नहीं है जिसमें आपको 5G connectivity मिलेगा। लेकिन बीस हजार रुपए के अंदर मीडियाटेक के डायमेंसिटी सीरीज के अंदर ऐसे बहुत सारे प्रोसेसर है, जैसे कि डायमेंसिटी 720, 800, 800U, 820 और भी बहुत सारे प्रोसेसर है मीडियाटेक की तरफ से जिसमें 5G connectivity available है और 7 नैनोमीटर आर्किटेक्चर पे बना है। और ये जो डायमेंसिटी सीरीज का प्रोसेसर, इसका प्राइस भी इंडिया में शुरू होगा नौ या फिर दस हजार रुपए के आसपास। तो इसलिए मैं आपसे रिकमेंड करना चाहूंगा, अगर आपका मेन टारगेट है कि 2021 के मिडिल के बाद जब इंडिया में JIO 5G connection आएगा, अगर आप जियो के 5G network इस्तेमाल करना चाहते हो तो अभी आप अगर आप बीस हजार के नीचे कोई स्मार्टफोन लेते हो तो क्वालकॉम के कोई प्रोसेसर बिल्कुल भी मत लो। जो भी स्मार्टफोन लोगे सभी के सभी डायमेंसिटी सीरीज का प्रोसेसर लेना, अगर आप जियो के 5G connectivity इस्तेमाल करना चाहते हो तो। और इस video के आखिर में मैं आपको एक और चीज कहना चाहूंगा, आपको लगेगा कि हम तो जियो इस्तेमाल कर, मतलब जियो का 4G service इस्तेमाल कर रहे हैं, जो कि बहुत ही बढ़िया है। एयरटेल, वोडाफोन सभी का अच्छा है 4G service. इसका डाउनलोड स्पीड तीन, चार या फिर कभी कभार दस एमबीपीएस तक चला जाता है। तो क्या हमें जियो का 5G service या फिर एयरटेल की 5G service इस्तेमाल करने की कोई जरूरत है? अब देखिए, हम इससे पहले 3G service इस्तेमाल करते थे। अगर हम उसका डाउनलोड स्पीड की बात करें तो मैं तो देखता था कि ऑलमोस्ट 50 केबीपीएस के आसपास उसका स्पीड होता था, या फिर मैक्सिमम 1 एमबीपीएस, उससे ज़्यादा तो मुझे बिल्कुल भी नहीं मिला। अगर मैं अभी 4G में एयरटेल या फिर जियो के डाउनलोड स्पीड की बात करूं, वैसे एरिया पर डिपेंड करता है, मैंने सुना है कि इसका मैक्सिमम डाउनलोड स्पीड 10, 15 या फिर 20 एमबीपीएस तक का जाता है। तो आप देख सकते हैं स्पीड के मामले में 3G से 4G ये ऑलमोस्ट 10 गुना ज्यादा पावरफुल है। तो ऑब्वियसली 4G से 5G में हम जब कन्वर्ट करेंगे तो हमें बेस स्पीड मतलब सबसे मिनिमम स्पीड मिलेगा, मतलब मिनिमम डाउनलोड स्पीड मिलेगा 100 एमबीपीएस। ये बस मैं इंडिया की बात कर रहा हूँ, क्योंकि आपको तो पता ही है इंडिया का नेटवर्क बहुत ही बुरा है। अगर मैं फॉरेन देश की बात करूँ तो मैंने खुद देखा है कि उसमें 5G में डाउनलोड स्पीड है 1.5 Gbps, 2 Gbps। मैं Gbps के बाद बिल्कुल भी नहीं कर रहा हूँ। इंडिया में गारंटीड आपको 100 एमबीपीएस का डाउनलोड स्पीड जियो या फिर एयरटेल 5G connectivity की मदद से मिलेगा। तो इसीलिए इस video के आखिर में मैं आपसे फिर से कहना चाहूंगा, अगर आप जियो के 5G connectivity इस्तेमाल करना चाहते हो तो अगले 5 या फिर 6 महीने के लिए क्वालकॉम की तरफ से आने वाला कोई भी प्रोसेसर वाला स्मार्टफोन लेना बंद करो, मतलब एटलीस्ट 20,000 के नीचे बोल रहा हूँ। अगर 20,000 के ज़्यादा कोई स्मार्टफोन लेते हो तो क्वालकॉम आपको 5G दे रहा है, लेकिन 20,000 के नीचे के कोई भी स्मार्टफोन में क्वालकॉम आपको 5G नहीं देगा, तो डायमेंसिटी सीरीज का प्रोसेसर इस्तेमाल करो। वैसे आज का वीडियो इतना, उम्मीद है आज के छोटा सा इन्फॉर्मेशन आपको पसंद होगा। वैसे आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताइए क्या जब इंडिया में 5G कनेक्टिविटी शुरू होगा तो क्या आप उसे एक्सपीरियंस करना चाहते हो या फिर नहीं, इसके बारे में मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में लिखना बिल्कुल ही मत भूलिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक stay tuned and always remember, think positive, be positive. Thank you.